नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि torvel tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, torvel tablet को कैसे लेना चाहिए और torvel tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि torvel tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। टोरवेल एक ब्रांड नेम है। torvel tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन टोरसेमाइड होता है। torvel tablet 10 mg, 20 mg, 40 mg और 100 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। torvel tablet का उपयोग हाइपरटेंशन यानी ब्लड प्रेशर अधिक होने पर और शरीर में सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। torvel tablet शरीर में ब्लड प्रेशर और शरीर की सूजन को कम करती है। लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से लकवा लगने का, दिल का दौरा पड़ने का और किडनी खराब होने की समस्याएं होने का जोखिम अधिक हो जाता है। शरीर में लिवर, किडनी और दिल से संबंधित बीमारियां होने की वजह से पैरों या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है। इसलिए सूजन को कम करने के लिए भी डॉक्टर torvel tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। torvel tablet diuretic drug class की दवा है। डायूरेटिक दवाइयां शरीर से एक्स्ट्रा फ्लूइड को बाहर निकालती है। torvel tablet को लेने के बाद पेशाब अधिक आता है, इसलिए डॉक्टर torvel tablet को उन व्यक्तियों को भी लेने की सलाह दे सकते हैं जिन व्यक्तियों को कोई किडनी से संबंधित समस्या है या जिन व्यक्तियों की किडनी अच्छी तरह से काम नहीं करती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि torvel tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। torvel tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। torvel tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर टोरवेल 5 mg tablet से लेकर टोरवेल 20 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। torvel tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको torvel tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि torvel tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में torvel tablet की वजह से कोई सीरियस साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में torvel tablet की वजह से चक्कर आना, सिरदर्द होना, कानों में कुछ बजने की आवाज आना, कानों से कम सुनना और आंखों में धुंधलापन हो सकता है। इसके अलावा torvel tablet की वजह से नींद अधिक आना, पेट में बेचैनी होना, दस्त होना और शरीर में कमजोरी हो सकती है। torvel tablet की वजह से शरीर में पानी की कमी हो सकती है और शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स का संतुलन बिगड़ सकता है। इलेक्ट्रोलाइट्स जैसे सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम का संतुलन बिगड़ सकता है। शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा होने पर किडनी की कार्यप्रणाली बिगड़ सकती है। इसके अलावा torvel tablet की वजह से ब्लड प्रेशर कम हो सकता है। अगर आपको torvel tablet को लेने के बाद शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी, चक्कर आना, मांसपेशियों में ऐंठन, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और मुंह में सूखापन होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि torvel tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। torvel tablet को शाम के चार बजे के बाद लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, क्योंकि torvel tablet को लेने के बाद पेशाब अधिक आता है। अगर आप torvel tablet को शाम के समय लेते हैं तो आपको रात के समय बार-बार पेशाब के लिए जाना पड़ सकता है। लेकिन अगर आपके डॉक्टर ने torvel tablet को शाम को लेने की सलाह दी है तो आप torvel tablet को शाम के समय ले सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति को पेशाब नहीं आ रहा है या जिन व्यक्तियों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ने की वजह से पेशाब कम आ रहा है, ऐसे व्यक्तियों के लिए torvel tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए torvel tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को torvel tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका torvel tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।